Welcome, good morning all DMLT students. तो histopathology के अंदर आज आप क्या डिस्कस करोगे? आज के लेक्चर में आप तीन टॉपिक्स डिस्कस करोगे कि today's today's lecture on frozen section, कि आज का लेक्चर किसके ऊपर है? फ्रोजन सेक्शन पे। एंड म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग, और म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग के ऊपर है कि कैसे म्यूजियम में स्पेसिमेन को अपन माउंट करके लंबे समय तक स्टोर करते हैं। ये दोनों ही टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है histopathology के अंदर एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और लास्ट के अंदर अपन क्या देखेंगे कि एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है histopathology और साइटोपैथोलॉजी के अंदर। तो सबसे पहले क्या है फ्रोजन सेक्शन, कि frozen section is a section of tissue prepare by freezing the tissue. यानी फ्रोजन सेक्शन वह सेक्शन है टिश्यू का जिसको अपन प्रिपेयर करते हैं किसके द्वारा, उसको फ्रीज करके, टिश्यू को फ्रीज करके। Next, section is prepare by out of use of paraffin wax. Section is prepare by, अपन सेक्शन को प्रिपेयर करते हैं by out of use of paraffin wax, यानी पैराफिन वैक्स के बिना यूज़ किए हुए अपन क्या है सेक्शन को तैयार करते हैं, यानी एम्बेडिंग वगैरह का कोई स्टेप नहीं होता। Next, this is rapid method and use for rapid diagnosis of tissue. ये रैपिड मेथड है, यानी जल्दी करने का प्रोसीजर है और जल्दी डायग्नोज करने का प्रोसीजर है टिश्यू को, यानी इसकी प्रोसेसिंग जल्दी होती है। फ्रीजिंग एजेंट कौन से कौन से हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड है, लिक्विड नाइट्रोजन और एरोसोल जो स्प्रे आती है वो भी क्या है, एक तरीके का फ्रीजिंग एजेंट है, उसको भी अपन क्या है फ्रीजिंग एजेंट के रूप में काम में ले सकते हैं। तो तीन है, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड, एक लिक्विड नाइट्रोजन, एक एरोसोल स्प्रे। नेक्स्ट देखिए यूजेज क्या क्या है। तो फॉर द अर्जेंट बायोप्सी, यानी किसी का सैंपल अर्जेंट आपको डायग्नोज करना है, कोई सर्जिकली कंडीशन है तो उस टाइम पे अपन फ्रीजिंग सेक्शन काम में लेते हैं। Section can prepare in thirty minute, यानी तीस मिनट के अंदर क्या है फ्रोजन सेक्शन प्रोसीजर में सेक्शन तैयार हो जाता है। हेल्प इन रैपिड डायग्नोसिस, यानी किसी चीज़ को डायग्नोज करने के लिए, डिजीज़ का पता लगाने के लिए जल्दी हो जाती है इसके अंदर। एंड ऑपरेटिव सर्जरी कंसल्टेशन, यानी सर्जरी के टाइम पे कोई कंसल्ट करना उसके लिए। इम्यूनोफ्लोरेसेंस के लिए, यानी जो एंटीजन एंटीबॉडी की रिएक्शन होती है इम्यूनोफ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोप के अंदर फ्रोजन सेक्शंस को काम में ले सकते हैं। एंजाइम हिस्टोकेमिस्ट्री के लिए, यानी एंजाइम्स को एस्टिमेट करने के लिए हिस्टोकेमिस्ट्री यानी हिस्टोलॉजी की केमिस्ट्री के लिए अपन क्या फ्रोजन सेक्शंस को काम में ले सकते हैं। या इम्यूनो हिस्टोकेमिस्ट्री के लिए, यानी एंटीजन एंटीबॉडीज़ को किसी चीज़ के लिए डिटेक्ट करने के लिए जब अपन टिश्यू के अंदर अप्लाई करते हैं तो उस कंडीशन में भी अपन क्या है फ्रोजन सेक्शन को काम में ले सकते हैं। यानी जल्दी अर्जेंट बायोप्सी के लिए या फिर सेक्शन को जल्दी तीस मिनट में तैयार करने के लिए या किसी चीज़ की जल्दी, किसी चीज़ को जल्दी डायग्नोज करने के लिए, यानी उसका पता लगाने के लिए, या फिर इम्यूनोफ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोपी के अंदर, एंजाइम हिस्टोकेमिस्ट्री का मतलब है कि यहाँ पे एंजाइम या फिर किसी फैट या लिपिड को डायग्नोज करने के लिए। इम्यूनो हिस्टोकेमिस्ट्री का मतलब है कि एंटीजन एंटीबॉडी जिस चीज़ में इन्वॉल्व हो, हिस्टो मतलब histopathology में। नेक्स्ट देखिए प्रिंसिपल। तो when tissue is frozen is convert into ice and tissue becomes hard cut the thin section. यानी जब क्या है टिश्यू फ्रोजन हो जाता है यानी फ्रीज हो जाता है, आपने बर्फ़ देखी होगी हार्ड होती है, इज कन्वर्ट इनटू आइस यानी वो बर्फ़ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, एंड टिश्यू बिकम्स हार्ड, जब टिश्यू हार्ड हो जाता है कट द थिन सेक्शन यानी तब उसके क्या है अपन छोटे छोटे सेक्शन काट सकते हैं, यानी टिश्यू को फ्रीज करके भी उसके सेक्शन काटे जा सकते हैं। इसी प्रिंसिपल के बेस पे क्या है ये काम करता है। नेक्स्ट है प्रोसीजर ऑफ फ्रोजन सेक्शन। तो प्रोसीजर देखिए कि the specimen received from 0.7% fixative, यानी स्पेसिमेन को सबसे पहले अपन कहाँ से रिसीव करेंगे तो 0.7% फिक्सेटिव से। Tissue for freezing should be fresh and unfixed, यानी टिश्यू आपको जो फ्रीजिंग के लिए दिया जाता है वो फ्रेश भी हो सकता है और अनफिक्स्ड यानी बिना फिक्स किया हुआ भी हो सकता है। Place the freezing compound in block and place the specimen in block, यानी एक आपको टिश्यू ब्लॉक लेना है, उसमें जो कंपाउंड आप फ्रीजिंग सेक्शन को फ्रीज करने के लिए काम में लेना चाहते हो यानी कार्बन डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन या एरोसोल, तीनों को काम में ले सकते हो। तीनों एक को प्लेस कर देना उनमें से and place the specimen in block, और उसी ब्लॉक के अंदर क्या है स्पेसिमेन को प्लेस करना है। सेट द टेम्परेचर यानी क्या है रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर सेट कर देना है आपको। Set the thickness of micro tissue यानी क्या है कितने क्वालिटी के कितने, ए, कितने साइज़ के आपको सेक्शन प्रोड्यूस करने, तो वो क्या है थिकनेस आपको सेट करनी है माइक्रोटोम की टिश्यू के अंदर। Cut the serial section by cryostat microtome, और क्या है कि फ्रीजिंग सेक्शन के अंदर क्रायोस्टेट माइक्रोटोम अंदर प्रेजेंट होता है, उसके द्वारा क्या है सीरियल सेक्शंस को सीरियल वाइज कट कर सकते हैं and pick up the section and goes for staining. और फिर क्या करना है उनको पिक करना है यानी उठा लेना है कटे हुए सेक्शंस को एंड गोज फॉर स्टेनिंग, और उनको स्टेन कर लेना है, स्टेन करके एग्जामिन कर सकते हैं। तो ये क्या है फ्रोजन सेक्शन का पूरा प्रोसीजर है। यानी सबसे पहले उसे फिक्सेटिव से अलग करते हैं, या फिर सेक्शन ऐसा भी हो सकता है जो बिल्कुल फ्रेश हो बिना फिक्स किया हुआ हो। फिर उसके क्या करते हैं कि एक टिश्यू का ब्लॉक लेते हैं जिसमें फ्रीजिंग कंपाउंड लेते हैं और स्पेसिमेन दोनों लेते हैं। फिर उस ब्लॉक को कहाँ पे रख देते हैं कि क्रायोस्टेट माइक्रोटोम में रख देते हैं, जिसके अंदर क्या है कि स्पेसिमेन को रख देते हैं और फ्री रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर सेट कर देते हैं कितने डिग्री के ऊपर फ्रीज करना है, जमाना है यानी आइस बनानी है टिश्यू की। फिर माइक्रोटोम का जब उसकी आइस प्रिपेयर हो जाती है तो माइक्रोटोम की थिकनेस सेट कर देते हैं कितने साइज़ के आपको सेक्शन कट करने हैं। फिर सेक्शन कटिंग करने के बाद टिश्यू को पिक कर लेना है माइक्रोटोम क्रायोस्टेट माइक्रोटोम से और क्या है उसको स्टेनिंग के लिए भेज देना है, और स्टेनिंग के बाद में क्या है टिश्यू की माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसीजर है किसके अंदर, फ्रोजन सेक्शन के अंदर।
नेक्स्ट देखिए नोट, तो ये नोट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Earlier liquid carbon dioxide was used for freezing. Earlier यानी पहले क्या है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसको काम में लेते थे अपन सेक्शन को फ्रीज करने के लिए, but now an electrical cooled equipment cryostat is use. और अभी के दिनों में क्या है कि इलेक्ट्रिकली जो चलता है, स्टिमुलेट होता है, कूल्ड जो कूल्ड करता है वो इक्विपमेंट क्या है, क्रायोस्टेट काम में लेते हैं। This is refrigerator cabinet with control, यानी क्रायोस्टेट के अंदर क्या है कि एक रेफ्रिजरेटर होता है, एक कैबिनेट होता है जिसको अपन कंट्रोल कर सकते हैं। Control temperature with an inbuilt inbuilt rotary microtome, और जिसका टेम्परेचर अपन कंट्रोल कर सकते हैं, और विद एन इनबिल्ट यानी वो किसके साथ बना हुआ उसी के अंदर क्या है रोटेरी माइक्रोटोम सेक्शन कटिंग के लिए। तो क्या है कि रोटेरी माइक्रोटोम वही इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है जिसके द्वारा अपन सेक्शन को फ्रीज कर सकते हैं, उसी के अंदर माइक्रोटोम होता है जिसके द्वारा सेक्शन की कटिंग की जा सकती है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि क्रायोस्टेट माइक्रोटोम क्या है। नेक्स्ट है एप्लीकेशन, तो फ्रोजन सेक्शंस को अपन कहाँ अप्लाई करते हैं, तो it is a rapid inter operative procedure for pathologist while the patient under anaesthesia. यानी ये क्या है, रैपिड प्रोसीजर है, जब कोई पेशेंट अंडर ऑपरेटिव सर्जरी में हो या एनेस्थीसिया में हो, तब क्या है पैथोलॉजिस्ट इस पेशेंट के लिए इस प्रोसीजर को काम में लेता है। This is also use for demonstration some special substance in cell and tissue, यानी दिस इज आल्सो यूज, यानी इसको और भी जगह काम में ले सकते हैं। डिमॉन्स्ट्रेट यानी किस चीज़ को डायग्नोज करने के लिए, तो सम स्पेशल सब्सटेंस यानी कुछ स्पेशल विशिष्ट पदार्थों को डायग्नोज करने के लिए इन सेल एंड टिश्यू यानी सेल्स और टिश्यू के अंदर। एग्जाम्पल क्या है इसके, फैट हो गया जैसे एंजाइम को डायग्नोज करने के लिए किसी टिश्यू के अंदर। Next it use for determining tissue, यानी क्या है <coughs> किसी टिश्यू के लिए अपन काम में ले सकते हैं उसके अंदर डिटरमाइन करने के लिए are free of tumour और नॉट, यानी उस टिश्यू के अंदर ट्यूमर है या नहीं है, यानी कोई चोट लगी हुई है या फिर कैंसर सेल्स है या नहीं है। While the patient under anaesthesia, जब क्या हो पेशेंट किसी एनेस्थीसिया की कंडीशन के अंदर रिप्रेजेंट हॉस्पिटल में। तो क्रायोस्टेट माइक्रोटोम क्या है कि एक इक्विपमेंट है जिसको अपन सेक्शन को फ्रोजन फ्रीज करने के लिए काम में लेते हैं, जिसके अंदर क्या होता है एक रेफ्रिजरेटर होता है, एक इनबिल्ट क्या है कैबिन होता है जिसके जिसका टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, और उसी के अंदर क्या है इनबिल्ट रोटेरी माइक्रोटोम होता है जिसके द्वारा अपन सेक्शन कटिंग भी कर सकते हैं। और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है फ्रोजन माइक्रोस्कोम से, माइक्रोटोमी से या फिर फ्रोजन सेक्शन से।
नेक्स्ट सेकंड टॉपिक क्या है आपका आज का? म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग तो म्यूजियम का मतलब आपको पता है जिसके अंदर अपन चीज़ें स्टोर करते हैं। तो museum is a permanent exhibition of common pathological condition. Museum एक परमानेंट एग्जीबिशन है, यानी कोई स्टोर है, कोई प्लेस है जिसके अंदर अपन स्टोर करते हैं क्या? ऑफ कॉमन पैथोलॉजिकल कंडीशन, यानी जिसके अंदर पैथोलॉजिकल यानी डिजीज से रिलेटेड जो कंडीशंस होती है या फिर अलग कोई इक्विपमेंट हो, अलग ऑर्गन हो, उसको अपन क्या है, स्टोर कर लेते हैं। Pathological museum has following uses, और पैथोलॉजिकल जो म्यूजियम होता है उसको अपन इन चीज़ों के लिए काम में ले सकते हैं। परमानेंट प्रिजर्वेशन ऑफ स्पेसिमेन, यानी स्पेसिमेन को हमेशा के लिए प्रिजर्व कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं फॉर लॉन्ग टाइम स्टोरेज, यानी लंबे समय तक उसको स्टोर कर सकते हैं। Which can be used in medical exhibition, और जिसको अपन मेडिकल के एग्जीबिशन में काम में ले सकते हैं, यानी किसी चीज़ को रिसर्च करने के लिए, किसी चीज़ की खोज करने के लिए। एजुकेशन एंड नॉलेज, तो आपने देखा होगा कि मेडिकल डिपार्टमेंट के अंदर जो आपको जार दिखते हैं, यानी जो अलग अलग इक्विपमेंट्स दिखाई जाते हैं, या फिर क्या है जिसके अंदर यानी कि स्नैक वगैरह को या फिर प्रैक्टिकल के अंदर फिश को स्टोर करते हैं, तो वो क्या है एजुकेशन नॉलेज के लिए उनको स्टोर करते हैं, वो भी क्या है म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग ही है। टीचिंग पर्पज यानी क्या है, टीचिंग यानी स्टूडेंट्स को सिखाने के लिए, उनको पढ़ाने के लिए, किसी ऑर्गन के बारे में स्पेसिफिसिटी, उसकी स्पेसिफिसिटी बताने के लिए क्या है स्टोर कर सकते हैं। Collection of rare and interesting case, और अपन म्यूजियम के अंदर किन चीज़ों का कलेक्शन करते हैं, तो रेयर यानी जो बहुत ही दुर्लभ मिलती हो और जिसके अंदर क्या है इंटरेस्टिंग यानी कुछ चीज़ें अलग हो, उन चीज़ों का स्टोर करते हैं। A permanent source of photography material, और लंबे समय तक फोटोग्राफी करने के लिए या फिर हमेशा के लिए उसको स्टोर कर देते हैं कि उसके साथ, उस इक्विपमेंट के साथ, उस मटेरियल के साथ जो अलग है अपन फोटोग्राफी कर सकें। तो इन चीज़ों के लिए क्या है कि अपन म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग को काम में लेते हैं पैथोलॉजी के अंदर। म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग का क्या है, जो डिफरेंट कोई चीज़ हो पैथोलॉजी के अंदर, कोई डिजीज से रिलेटेड ऑर्गन हो गया या फिर कोई हार्ट हो गया, किडनी होगी, तो उनको क्या है लंबे समय तक स्टोर करना टीचिंग के पर्पज़ के लिए, ताकि आने वाले स्टूडेंट्स को नॉलेज हो उस चीज़ की, उस चीज़ से रिलेटेड वो पढ़ सकें और रिसर्च की जा सके उस चीज़ के ऊपर। नेक्स्ट देखिए स्टेप्स ऑफ म्यूजियम टेक्निक्स। तो स्टेप्स क्या हैं इसके, जैसे सबसे पहले हो गया रिसेप्शन ऑफ स्पेसिमेन, यानी रिसेप्शन को स्पेसिमेन को रिसीव करोगे आप म्यूजियम के अंदर। प्रिपरेशन ऑफ स्पेसिमेन, फिर स्पेसिमेन को तैयार करोगे म्यूजियम के लिए।
फिक्सेशन फिर उसको फिक्स करोगे ताकि लंबे समय तक स्टोर कर सके। रिस्टोरेशन का मतलब है कि फिक्सेशन के टाइम पे वो अपना नेचुरल कलर खो देता है तो उसको क्या है रिस्टोर कर लोगे आप, यानी वापस नेचुरल कलर में लेके आओगे। और प्रिजर्वेशन का मतलब उसको लंबे समय तक स्टोर किस तरीके से करोगे। तो ये सारे क्या है म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग के स्टेप्स हैं, यानी सबसे पहले रिसेप्शन, फिर उसका प्रिपरेशन, फिर फिक्सेशन, फिर रिस्टोरेशन और प्रिजर्वेशन। लास्ट स्टेप क्या है, प्रिजर्वेशन। सबसे पहले क्या है, रिसेप्शन ऑफ स्पेसिमेन। तो specimen in museum can be received from OT, biopsy, autopsy and pathological lab. यानी म्यूजियम के अंदर स्पेसिमेन जो रिसीव होते हैं कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो ओटी यानी ऑपरेशन थिएटर से, बायोप्सी यानी किसी पेशेंट का सैंपल, ऑटोप्सी यानी किसी डेड पर्सन का सैंपल यानी ऑर्गन, एंड पैथोलॉजिकल लैब। और पैथोलॉजिकल लैब के अंदर कोई डिफरेंट चीज़ मिलती है सैंपल के अंदर, तो वहाँ से क्या है प्राप्त होते हैं, मिलते हैं म्यूजियम के अंदर। Next, when specimen is received in museum it record in a reception book and computer. यानी जब किसी किसी स्पेसिमेन को अपन रिसीव करते हैं म्यूजियम के अंदर तो उसको सबसे पहले रजिस्टर के अंदर रिकॉर्ड करते हैं या फिर कंप्यूटर के अंदर उसका रिकॉर्ड अपडेट करते हैं। Next, reception book contains necessary information about the specimen like, यानी रिसेप्शन बुक के अंदर कौन सी कौन सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए स्पेसिमेन की, तो नीचे देखिए जैसे क्लिनिकल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, यानी उसके अंदर डिजीज़ क्या है, उसकी कंडीशन कैसी है, ग्रोसिंग यानी उसको अपन देख सकते हैं कैसे है, उसका डिफ्रेंसिएशन क्या है, यानी वो औरों से डिफरेंस कैसे है, और माइक्रोस्कोपिक डिटेल यानी क्या है, माइक्रोस्कोपी के अंदर उसका रिजल्ट क्या है, यानी वो कोई डिजीज़ टिश्यू है या फिर कोई डिफरेंट ऑर्गन है या फिर उसके अंदर सेल्स डिफरेंस है, वो सारी चीज़ें क्या है उसके अंदर कंटेन की हुई होनी चाहिए ताकि क्या है स्टडी के अंदर हेल्प हो। यानी जब नेक्स्ट लेवल के स्टूडेंट्स उस चीज़ों को देखें तो उनको समझने में, उनको क्या है एनालाइज करने में क्या है आसानी हो। नेक्स्ट क्या है सेकंड स्टेप यानी प्रिपरेशन ऑफ स्पेसिमेन। तो प्रिपरेशन ऑफ स्पेसिमेन के अंदर देखिए, specimen is washed in normal saline, यानी स्पेसिमेन को रिसीव करने के बाद उसको नॉर्मल सलाइन के अंदर वॉश कर लेना है, साफ कर लेना है। It is properly cutting according to the jar, और जो इक्विपमेंट आपके पास म्यूजियम में प्रेजेंट है यानी जार के अंदर अपन स्टोर करते हैं, तो जार के अकॉर्डिंग उस ऑर्गन की उस सेक्शन की कटिंग कर देनी है, यानी जार में पूरा पूरा आ सके, उसका डिस्टोरिएशन ना हो। And disease part remove from the specimen, और जिस पार्ट के अंदर डिजीज़ है यानी कोई प्रॉब्लम है, बीमारी है, उसको रिमूव कर देना है स्पेसिमेन से। एग्जाम्पल क्या है, जैसे हाफ किडनी होगी, किडनी हाफ किडनी का स्पेसिमेन स्टोर कर सकते हैं अगर किडनी में कोई डिजीज़ हो। लंग्स में कोई डिजीज़ हो तो डिजीज़ वाला पोर्शन अलग करके बाकी का जो पोर्शन है उसको स्टोर कर सकते हैं। ब्रेन को स्टोर कर सकते हैं, ओवेरीज को क्या है स्टोर कर सकते हैं, एटसेट्रा। अदर जो ऑर्गन्स है ह्यूमन बॉडी के अंदर उनको भी स्टोर किया जा सकता है। अगर किसी पेशेंट के अंदर उस ऑर्गन में डिजीज़ है तो उस डिजीज़ वाले पोर्शन को अलग कर देंगे, बचा हुआ जो पोर्शन है उसको म्यूजियम के अंदर अपन स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या है फिर फिक्सेशन। फिक्सेशन का मतलब उसको लंबे समय तक स्टोर कैसे रखें, यानी prevention from decay and autolysis. देखिए, to preserve the specimen place into a fixative, यानी स्पेसिमेन को बचाने के लिए बैक्टीरियल इन्फेक्शन से या फिर पैरासाइट के इन्फेक्शन से या ऑटोप्सी यानी खुद की सेल्स के एनालिसिस से, तो अपन क्या है उसको फिक्सेटिव के अंदर प्लेस कर देते हैं, रख देते हैं। एक्टिव यूज इन यानी म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग में जो फिक्सेटिव सॉल्यूशन है वो कौन सा काम में लेते हैं, तो केजरलिंग सॉल्यूशन फर्स्ट काम में लेते हैं। कंपोजिशन क्या है केजरलिंग सॉल्यूशन फर्स्ट की, कि फॉर्मेलिन कितना लेना है एक लीटर, पोटेशियम एसीटोन कितना लेना है 45 ग्राम, सोडियम नाइट्रेट कितना लेना है 25 ग्राम, डिस्टिल वाटर 10 लीटर। तो इन सभी चीज़ों को कंपोज करके अपन क्या बनाते हैं, केजरलिंग सॉल्यूशन फर्स्ट बनाते हैं, और जिसको फिक्सेशन के लिए काम में लेते हैं। ये वाइवा का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, specimen keep it in solution for one month, और फिक्से फिक्सेटिव फ्लूइड के अंदर अपन स्पेसिमेन को क्या एक महीने के लिए रख देते हैं ताकि वो अच्छे तरीके से फिक्स हो जाए, क्योंकि ऑर्गन्स क्या है बड़े होते हैं। स्पेसिमेन जो अपन हिस्टोपैथोलॉजी के अंदर इन्वेस्टिगेशन के लिए काम में लेते हैं वो तो छोटे होते हैं, लेकिन जब अपन पूरे ऑर्गन को म्यूजियम के अंदर स्टोर करेंगे तो उसको एक महीने के लिए फिक्सेटिव के अंदर रखते हैं। सॉल्यूशन क्या है केजरलिंग सॉल्यूशन का फर्स्ट का, तो फॉर्मेलिन एक litre, potassium acetone 45 gram, sodium nitrate 25 gram और डिस्टिल वाटर 10 लीटर। नेक्स्ट क्या है आपका रिस्टोरेशन, यानी किसी जब वो अपना नेचुरल कलर गवा देती है कोई ऑर्गन तो उसको वापस कैसे लेके आए। तो during the fixative tissue lose their natural colour, यानी फिक्सेशन के प्रोसेस के टाइम पे जो टिश्यू है, सेक्शन है, वो क्या है अपना नेचुरल कलर लॉज कर देता है, गायब कर देता है। Required of this natural colour back is called restoration, और उसी नेचुरल कलर को वापस लेके आने के लिए जो प्रोसीजर होता है उसी को क्या बोलते हैं, रिस्टोरेशन बोलते हैं। This is done by Kaiserling solution second. और रिस्टोरेशन का प्रोसीजर कौन से सॉल्यूशन के द्वारा किया जाता है, तो केजरलिंग सॉल्यूशन सेकंड के द्वारा किया जाता है। केजरलिंग सॉल्यूशन सेकंड का कंपोजिशन क्या है, तो एल्कोहल कितना है 95%, पायरिडीन कितना है 100 एम एल, सोडियम हाइपोसल्फेट कितना है 100 एम एल और डिस्टिल वाटर 4 लीटर।
इन सभी को मिक्स करके अच्छे तरीके से फिर क्या प्रिपेयर होता है? केजरलिंग सॉल्यूशन सेकंड। और केजरलिंग सॉल्यूशन सेकंड को अपन किस चीज़ के लिए काम में लेते हैं? म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग के अंदर रेस्टोरेशन स्टेप के लिए काम में लेते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा के लिए। यानी कोई ऑर्गन अपना जब फिक्सेट फिक्सेशन के टाइम पे नेचुरल कलर गायब कर देता है, यानी वो छोड़ देता है, तो उसको वापस रिस्टोर करने के लिए अपन क्या काम में लेते हैं? केजरलिंग सेकंड सॉल्यूशन काम में लेते हैं। और इस प्रोसीजर को क्या बोलते हैं? रेस्टोरेशन बोलते हैं। नेक्स्ट क्या है? रेस्टोरेशन का प्रोसीजर क्या है? तो प्रोसीजर देखिए कि सबसे पहले remove the specimen and wash in running tap water. Remove the specimen का मतलब क्या है? स्पेसिमेन को रिमूव करना है कहाँ से? फिक्सेटिव से रिमूव करना है एक महीने बाद। एंड वॉश, और अच्छे तरीके से उसको वॉश करना है रनिंग वाटर के अंदर, साफ पानी के अंदर। Next place in 95% percent alcohol for 10 minute, और उसको क्लीन करने के लिए 95% परसेंट एल्कोहल के अंदर रख देना है 10 मिनट के लिए। Next after then place in sodium hyposulphate solution for 15 minute. Now colour is back and specimen is ready for preservation. और फिर क्या है, उसको किसके अंदर रख देना है? तो आपको सोडियम हाइपोसल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर रख देना है, जिससे कलर क्या है वापस आ जाएगा स्पेसिमेन का, और वो प्रिजर्वेशन के लिए क्या है रेडी हो जाएगा। यानी केजरलिंग सेकेंड सॉल्यूशन के अंदर रख देना है टिश्यू को फिर पंद्रह मिनट के लिए, उसके बाद उसको वापस निकाल लेना है। और उसके अंदर इस प्रोसीजर में क्या हो जाएगा, टिश्यू का पूरा कलर वापस आ जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप के लिए वो प्रिपेयर हो जाएगा, यानी प्रिजर्व करने के लिए तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन। तो for preservation the Kaiserling solution third are use, यानी प्रिजर्वेशन के लिए अपन कौन सा सॉल्यूशन काम में लेते हैं? तो केजरलिंग थर्ड सॉल्यूशन काम में लेते हैं। यानी टिश्यूज सेल्स को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए कौन सा सॉल्यूशन काम में लेते हैं म्यूजियम के अंदर? तो केजरलिंग सॉल्यूशन थर्ड काम में लेते हैं। कंपोजिशन क्या है? तो पोटेशियम एसीटेट कितना है? 1416 ग्राम। ग्लिसरीन कितना है? 4 लीटर। डिस्टिल वाटर 10 लीटर। और थाइमोल क्रिस्टल कितना है? वन स्पून यानी एक चम्मच। Addition of little thymol prevent formation of formation of moulds, यानी अपन थाइमोल के क्रिस्टल को अगर ऐड करते हैं तो वो क्या है, मोल्ड्स की फॉर्मेशन से बचा देता है सॉल्यूशन को, यानी सॉल्यूशंस के अंदर गांठ जैसी स्ट्रक्चर वगैरह नहीं बनती है। और सैंपल को प्रिजर्व करने के लिए अपन क्या काम में लेते हैं? केजरलिंग सॉल्यूशन थर्ड काम में लेते हैं, जिसका कंपोजिशन है पोटेशियम एसीटेट कितना है? चौदह सौ सोलह ग्राम, ग्लिसरीन चार लीटर, डिस्टिल वाटर दस लीटर, थाइमोल क्रिस्टल एक स्पून यानी एक चम्मच।
नेक्स्ट देखिए, in the museum specimen mounting the specimen is mounted in glass box. यानी म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग के अंदर जिस स्पेसिमेन को अपन माउंट करते हैं उसको माउंट करके रखते हैं किसमें, तो एक ग्लास के बॉक्स में रखते हैं, जिसको क्या बोलते हैं अपन, जार बोलते हैं। फिल्ड विद केजरलिंग सॉल्यूशन, और जिसको अपन किसके साथ भर देते हैं, तो केजरलिंग सॉल्यूशन के लिए साथ भर देते हैं उस जार को पूरा। The specimen is mounted on its anatomical basis, और स्पेसिमेन को अपन माउंट किस बेस पे करते हैं, तो उसकी एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर के बेस पे माउंट करते हैं। और it is present in body, यानी जैसे जैसे वो ह्यूमन बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है ऐसी ही स्ट्रक्चर के अंदर, ऐसी मॉर्फोलॉजी के अंदर बिना किसी चेंजेस के एनाटॉमिकल बेस के अंदर स्पेसिमेन को माउंट करते हैं, यानी उसको लंबे समय तक स्टोर करते हैं म्यूजियम के अंदर। The specimen is tied with string and kept in normal anatomical position, यानी स्पेसिमेन को अपन जार के अंदर किसके साथ बांध देते हैं, तो स्ट्रिंग के साथ, यानी एक धागे के साथ बांध देते हैं, kept in normal anatomical position, और नॉर्मल जो एनाटॉमी की पोजीशन होती है ह्यूमन बॉडी के अंदर उसी कंडीशन में वो दिखाई देता है, यानी उसको रखते हैं अपन। तो म्यूजियम स्पेसिमेन माउंटिंग के अंदर स्पेसिमेन को माउंट करने के लिए अपन क्या लेते हैं, ग्लास के बॉक्स को काम में लेते हैं, जार्स को काम में लेते हैं। नेक्स्ट है आज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है एग्जाम के लिए histopathology के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है discuss briefly the various steps in tissue processing. तो histopathology के अंदर आपने पढ़ी थी टिश्यू प्रोसेसिंग क्या है, तो उसके अंदर तीन स्टेप्स हैं, वो सारे चीज़ें आपको डिस्क्राइब करनी है। यानी सबसे पहले डिहाइड्रेशन, फिर क्लियरिंग और इम्प्रेग्नेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दूसरा, discuss briefly the preservation of museum specimen and organisation of museum, यानी म्यूजियम के अंदर जो स्पेसिमेन को प्रिजर्व करने का जो प्रोसीजर है वो क्या है और म्यूजियम को ऑर्गेनाइज किस बेस पे करते हैं। तो ये तो आज के लेक्चर में ही अपन ने डिस्कस किया है। ऑर्गेनाइज करने का मतलब है कि एनाटॉमी के अंदर अलग अलग ऑर्गन से रिलेटेड अलग अलग उनको अलग अलग जगह पे स्टोर करते हैं, उनके अलग अलग टेबल्स बनाते हैं, उनको नेम के अकॉर्डिंग क्या है स्टोर करते हैं। Next enumerate the next question क्या है फिर, enumerate the various stain used in histopathology, यानी histopathology के अंदर जो अपन स्टेन्स काम में लेते हैं उनके बारे में बताना है। And discuss about H and E stain, और एच एंड ई स्टेन के बारे में कंप्लीट प्रोसीजर पूरा डिटेल में बताना है, यानी हिमेटॉक्सिलिन एंड इओसिन स्टेन के बारे में। तो ये तीन क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चौथा क्वेश्चन क्या है, डिस्कस ब्रीफली अबाउट डीकैल्सिफिकेशन, यानी डीकैल्सिफिकेशन का पूरा प्रोसीजर आपको डिटेल के अंदर बताना है। एंड इट्स वेरियस रिएजेंट, और इसके अलग अलग रिएजेंट कौन से हैं, तो स्ट्रॉन्ग जो एसिड होते हैं या फिर वीक एसिड होते हैं, उन सभी के बारे में क्या है, डीकैल्सिफिकेशन का प्रोसीजर क्या होता है, सारी चीज़ें आपको इस क्वेश्चन में डिस्क्राइब करनी है।
Next, describe F N A C and various type fixative use in cytology. <coughs> यानी एफ एन ए सी क्या है साइटोलॉजी के अंदर, तो फाइन नीडल एस्पायरेशन साइटोलॉजी है, यानी उसका पूरा प्रोसीजर किस तरीके से अपन सैंपल को एस्पायरेट करते हैं वो सारी चीज़ें डिस्क्राइब करनी है। और फिक्सेटिव कौन से काम में लेते हैं साइटोलॉजी के अंदर, दो प्रकार के फिक्सेटिव थे आपने देखे थे। तो ये सारे क्वेश्चंस क्या हैं, बीस नंबर के हैं। इन क्वेश्चंस को घुमा फिरा के भी पूछा जा सकता है, जैसे डिस्क्राइब ब्रीफली अबाउट डीकैल्सिफिकेशन या फिर discuss briefly about decalcification and enumerate the various reagents use in histopathology. Decalcifier agents के बारे में पूछ सकता है या फिर डायरेक्ट पूछ सकता है discuss briefly about H and E staining use in histopathology, या फिर एफ एन ए सी के ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्या है, describe more normal coagulation reaction and bleeding disorder, यानी नॉर्मल जो कोएगुलेशन रिएक्शन होती है यानी ब्लड क्लोटिंग की जो मैकेनिज्म होती है वो डिस्क्राइब करनी है और उसके रिलेटेड डिसऑर्डर कौन से कौन से हैं। Next, what are fixative, list some fixative and describe their principle, यानी फिक्सेटिव का पूरा प्रोसीजर क्या है, फिक्सेशन क्या है और कौन से कौन से फिक्सेटिव को अपन histopathology के अंदर काम में लेते हैं उनको डिस्क्राइब करना है, उनके प्रिंसिपल को डिस्क्राइब करना है। Describe briefly about microtomy and their steps, यानी histopathology के अंदर माइक्रोटोमी स्टेप्स जो है वो क्या है और उसके अंदर कितने स्टेप्स प्रॉपर होते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस क्या हैं, बीस नंबर के क्वेश्चन है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है histopathology के अंदर। नेक्स्ट है स्टेनिंग भी पूछ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेनिंग अगर पूछे बीस नंबर में तो एच एंड ई होगी, पेप स्टेन होगी या फिर एसिड ऑर्सिन स्टेन होगी, एम जी जी स्टेन होगी, ये सारी चीज़ें क्या है इंपॉर्टेंट है। फिर है शॉर्ट नोट्स क्या क्या बनते हैं, तो सबसे पहले पूछ सकता है पिक्रिक एसिड। तो पिक्रिक एसिड क्या है, पाँच नंबर के अंदर क्वेश्चन आता है कि पिक्रिक एसिड क्या है, तो ये एक फिक्सेटिव है, सबसे पहले पढ़ा था आपने histopathology के अंदर। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट क्या है, बार बॉडीज। तो बार बॉडीज आपको करवा दी है पूरी की पूरी कि एक्स क्रोमोसोम होते हैं फीमेल्स के अंदर। नेक्स्ट है डीकैल्सिफिकेशन, तो इसके अंदर इतना ही बताना है कि डीकैल्सिफिकेशन है क्या और उसको क्यों काम में लेते हैं। नेक्स्ट है होनिंग, तो होनिंग का मतलब क्या है कि अपन माइक्रोटोम के अंदर जो नाइफ होता है उसको शार्प क्यों करते हैं, ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ये आपको करवा चुक करवा दिया है। नेक्स्ट है फ्रोजन सेक्शन, तो आज ही के लेक्चर में आपने डिस्कस किया है कि सेक्शन को अपन किस तरीके से फ्रीज करते हैं और क्यों उसको काम में लेते हैं। नेक्स्ट है एक्सट्रिंसिक पाथवे ऑफ कोआगुलेशन, यानी ब्लड क्लोटिंग के अंदर एक्सट्रिंसिक पाथवे क्या है उसका पूरा प्रोसीजर आपको डिस्क्राइब करना है। ये दोनों क्वेश्चन लास्ट वाले क्या हैं, दस नंबर के हैं।
और फिक्सेशन से कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे यहाँ पे दिखा हुआ है पिक्रिक एसिड, तो न्यूट्रल बफर्ड फॉर्मेलिन भी पूछ सकता है, मर्क्यूरी को मर्क्यूरिक ऑक्साइड भी पूछ सकता है, मर्क्यूरिक ऑक्साइड को अपन फिक्सेटिव के अंदर काम में लेते हैं। डिकैल्सिफिकेशन के अंदर अलग अलग जो रिएजेंट होते हैं, जैसे नाइट्रिक एसिड वगैरह, एच वगैरह, पेरिनस फ्लूइड के बारे में भी पूछ सकता है, अलग अलग शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं उनके ऊपर। नेक्स्ट है माइक्रोटोमी, तो माइक्रोटोमी क्या है उसके बारे में बताना है। डीपीएक्स तो आपने पढ़ा था कि एक माउंटेंट मीडिया है, आपको करवा चुके हैं। नेक्स्ट है एपीटीटी क्या है, यानी एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बिन टाइम क्या है, पाँच नंबर के ऊपर पूछा है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया तो आपने फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ा होगा, प्लेटलेट्स के अंदर जो कमी हो जाती है उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। नेक्स्ट सेक्शन एडेसिव, यानी histopathology के अंदर लास्ट में देखा था आपने कि सेक्शन जब स्लाइड के ऊपर चिपकते नहीं है तो अपन क्या काम में लेते हैं, सेक्शन एडेसिव्स को काम में लेते हैं। नेक्स्ट है बी फाइव जेंकर्स फ्लूइड, यानी एक फिक्सेटिव है। फॉल्ट्स इन सेक्शन कटिंग, यानी सेक्शन कटिंग के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो जैसे नाइक्रोटोम का नाइफ ब्रेक डाउन हो सकता है अगर कैल्शियम के आयन प्रेजेंट हो। इस तरीके से क्या है उसकी शेप एंड स्ट्रक्चर मेंटेन रखनी चाहिए क्योंकि टिश्यू की सेक्शंस की मॉर्फोलॉजी चेंज हो जाएगी। अगर एम्बिडिंग नहीं हुई तो भी प्रॉब्लम हो सकती है, उसकी स्ट्रक्चर डैमेज हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ब्लीडिंग टाइम, तो ये भी करवा दिया है आपको हिमेटोलॉजी के अंदर। नेक्स्ट है प्रोथ्रोम्बिन टाइम यानी पीटी, तो ये भी करवा दिया। डिहाइड्रेशन ऑफ the tissue, यानी टिश्यू को डिहाइड्रेट कैसे करते हैं, तो ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है, टिश्यू प्रोसेसिंग से पूछा गया। टिश्यू प्रोसेसिंग का पहला स्टेप है, तो उस तरीके से टिश्यू प्रोसेसिंग में तीन शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं अलग अलग। नेक्स्ट है पैराफिन इम्प्रेग्नेशन ऑफ टिश्यू, यानी ये भी क्वेश्चन कहाँ से है, टिश्यू प्रोसेसिंग के है कि टिश्यू के अंदर अपन वैक्स को किस तरीके से इम्प्रेग्नेट करवाते हैं, और यानी टिश्यू प्रोसेसिंग के अंदर कौन से कौन से रिएजेंट काम में लेते हैं, तो उनके ऊपर भी शॉर्ट क्वेश्चन बनता है। जैसे अल्कोहल को डिहाइड्रेशन के लिए काम में लेते हैं, जाइलिन को अपन क्लियरिंग के लिए काम में लेते हैं, पैराफिन वैक्स को इम्प्रेग्नेशन के लिए काम में लेते हैं। तो इस तरीके से histopathology के अंदर हर टॉपिक के अंदर क्या है अलग अलग शॉर्ट क्वेश्चंस बनते हैं, जो क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है मेकिंग ऑफ ब्लॉक्स, यानी ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है, मेकिंग ऑफ ब्लॉक्स का मतलब है एम्बेडिंग जो स्टेप होता है histopathology के अंदर। नेक्स्ट है सेक्शन कटिंग, सेक्शन कटिंग का मतलब क्या है, माइक्रोटोमी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, न्यूट्रल बफर्ड फॉर्मेलिन, तो मतलब जो फिक्सेटिव के अंदर पहला जो फिक्सेशन फिक्सेटिव फ्लूइड करवाया गया है वो क्या है, न्यूट्रल बफर्ड फॉर्मेलिन है। नेक्स्ट है पेप स्टेन, यानी पेपेनिकुलस स्टेन क्या है, और एक स्टेनिंग के ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन और पूछ सकता है पास स्टेन के ऊपर, जो लास्ट के अंदर आपको करवाई थी। तो इस तरीके से क्या है, ये सारे क्या है histopathology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको एक नोटबुक के अंदर अलग से नोट कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग अच्छे तरीके से।
तो histopathology जो सब्जेक्ट है आपका DMLT second year के अंदर वो कंप्लीट हो चुका है। अच्छे तरीके से इसको रिवाइज़ करें। अगर कोई डाउट हो या फिर कोई किसी क्वेश्चंस के अंदर प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही हो तो कंसल्ट करें टीचर से। Thanks to all.